Hello everyone, welcome to wifistudy, changing the way of learning. स्वागत है आप सभी का इंडिया के number one study channel wifistudy पे। सो गाइस, जैसा कि आप सभी को मालूम है, डेली सुबह पाँच बजे मंडे टू सैटरडे अपना एक इंपॉर्टेंट सेशन होता है जहाँ पे हम लोग कई सारे महत्वपूर्ण सवाल हैं जो कि डेली के कवर करते हैं। जैसा कि आपको मालूम है, आज है 26 march, आज है दोस्तों सैटरडे, तो कई सारे सवाल हम लोग कवर करेंगे। जैसा कि आपको मालूम है, सबसे पहले Unacademy पे किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए आप रेफरल कोड लगा सकते हैं बी एच यू टेन या भुवनेश टेन, आपको टेन परसेंट ऑफ और लेटेस्ट ऑफर्स आपको मिल जाएंगे। SSC का दोस्तों सब्सक्रिप्शन का प्राइस जो है वो इंक्रीज़ होने वाला है, तो इंक्रीज़ हो उससे पहले ही आप रेफरल कोड यूज़ करके अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं। आप देख सकते हैं ये यूपीएससी में लास्ट ईयर एक सौ सत्तर बच्चों ने एग्जाम क्रैक किया है। आपको क्या करना है, आपको ऐप डाउनलोड करनी है, मोबाइल नंबर डालने हैं, यहाँ पे गोल सेलेक्ट करना है, जैसे कि SSC गोल है, ओके, प्राइसेस बढ़ने वाले हैं, उससे पहले आप ले लीजिए। और उसके अलावा यूपीएससी है, कोई BANK है, कोई आईआईटी है, जो भी एग्जाम है, प्लस पे जाइए, गेट सब्सक्रिप्शन पे बारह या चौबीस मंथ, और आप यहाँ पे बी एच यू टेन लगा सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा SSC के अंदर जो है मैं बायोलॉजी पढ़ा रहा हूँ, आप ज्वाइन कर सकते हैं अभी। एक बच्चे की एजुकेशन आप smile for all society dot O R G की वेबसाइट पर जाके एक हैप्पीनेस सब्सक्रिप्शन से भी ले सकते हैं। ठीक है, चलिए आज का पहला सवाल है जो कि कल का क्वेश्चन ऑफ द डे था। पच्चीस साल की उम्र में किसने रिटायरमेंट है जो कि अनाउंस किया है? पच्चीस साल की उम्र में रिटायरमेंट, सोच रहे हो आप, पच्चीस साल की उम्र में लोग अपना करियर स्टार्ट करते हैं, इन्होंने रिटायरमेंट ले लिया। नाम क्या है? बार्टी, ऑस्ट्रेलिया की प्लेयर है और ऑस्ट्रेलियन ओपन इन्होंने चालीस पैंतालीस साल के बाद में जो है वो ऑस्ट्रेलिया को जिताया था और तीन साल तक नंबर वन के ऊपर भी रही है। अगला सवाल, इंडिया ने दोस्तों कितने अमाउंट का एक्सपोर्ट करने का टारगेट है जो कि अचीव किया है फर्स्ट टाइम? तो इंडिया ने टारगेट बनाया था कि दो हज़ार बाईस तक हम लोग क्या करेंगे, चार सौ बिलियन डॉलर का एक्सपोर्ट है जो कि करेंगे। तो एक्सपोर्ट किया दोस्तों हमने चार सौ बिलियन डॉलर का, हमने इंपोर्ट जो करवाया है वो करवाया है five eighty nine billion dollar का। ठीक है, तो हमारा जो ट्रेड डेफिशिएंट है वो one eighty nine billion dollar के आसपास चल रहा है। ओके गाइज, चलिए तो चार सौ बिलियन डॉलर का आप देख सकते हैं हमने एक्सपोर्ट है जो कि अचीव किया है। ठीक है गाइज, ये बहुत ही ये आपके पेपर में सवाल है जो कि पूछा जाएगा। ऑन एन एवरेज हम लोग वन मिलियन बिलियन डॉलर डे का एक्सपोर्ट है जो कि हम लोग कर रहे हैं। ठीक है, थर्टी सेवन परसेंट नंबर जो है यहाँ पे बढ़ गया अगर हम पिछले साल की बात करें तो। और हमारे जो एक्सपोर्टिंग पार्टनर्स है वो है यूएसए, यूएई, है ना, ये हमारे मेजर एक्सपोर्टिंग पार्टनर्स हैं। कौन से इंस्टीट्यूट ने रिलीज़ किया है एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स, और सारे राज्यों की यूटी की जो है रैंकिंग जारी करी है on the basis of their export readiness and performance. तो एक्सपोर्ट के अंदर कौन सा राज्य कितना बेहतर है, कितना है ना, इसको लेकर एक रैंकिंग है जो कि जारी करी गई, जो कि नीति आयोग के द्वारा करी गई है। तो फोर आपका यहाँ पे बिल्कुल सही जवाब होगा। समझ गए मेरी बात? चार पिलर इसमें रखे गए हैं, policy, business ecosystem, export ecosystem और एक्सपोर्ट परफॉर्मेंस। ओके, तो ये रिपोर्ट है, सेकंड एडिशन ये रिपोर्ट का जो कि नीति आयोग के द्वारा पब्लिश करी गई। इसके अलावा उनके द्वारा वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप प्लेटफॉर्म वो भी ऑर्गेनाइज करवाया गया, अवार्ड यहाँ पे दिए गए हैं, है ना, शक्त और सामर्थ भारत, ओके, ये योजना भी लॉन्च करी गई है। इसके अलावा यहाँ पे किरण बेदी और भी बहुत लोग आए हुए थे। Banking on electric vehicles in India, इसके ऊपर भी एक रिपोर्ट नीति आयोग के द्वारा रिलीज करी गई। वर्ल्ड टीबी डे कितनी तारीख को मनाया जाता है? आप सभी को मालूम है, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस बैक्टीरियल डिजीज है जो कि आपके लंग्स को इन्फेक्ट करता है। डेली के 4000 लोग मरते भी हैं इससे। और 24 मार्च को दोस्तों ये वर्ल्ड टीबी डे है जो कि मनाया जाता है। समझ गए मेरी बात? तो रॉबर्ट कोच वो पर्सन थे जिन्होंने सबसे पहले जो है इसके बारे में डिस्कवरी करी थी। ठीक है गाइज, उसके बारे में डिस्कवरी है जो कि उन्होंने करी थी। तो 100 साल से भी ज़्यादा हैं जो कि हो चुके हैं, इनको डिस्कवरी करें। इस बार थीम रखी गई है invest to end TB save life. तो ये बात आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है। वर्ल्ड टीबी डे 26 मार्च को, मार्च के अंदर काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट डेज है जो कि आते हैं। ठीक है, जैसे कि 24 को, 27 तारीख को जो है वो क्या आएगा, 27 तारीख को, 27 तारीख को आएगा थिएटर डे। ठीक है, वर्ल्ड थिएटर डे जो है वो 27 तारीख को आता है। 22 तारीख को वर्ल्ड डे फॉर वाटर आता है। 21 तारीख को फॉरेस्ट्री डे है। 20 तारीख को हैप्पीनेस डे है। इसके अलावा जो इंपॉर्टेंट है और वो no smoking day second Wednesday जो आता है मार्च में उसको होता है। समझ गए। Wild world wild life day की बात करें 3 मार्च को, जीरो डिस्क्रिमिनेशन 1 मार्च को मनाया जाता है। ओके, तो ये सारे मार्च के कुछ इंपॉर्टेंट डेज है जो कि आपको ध्यान रखने हैं। अगला सवाल है मेडिलेट को लेकर जो पहली महिला यूएस की आ, को कैंसर से मृत्यु हो गई है। ठीक है, तो आपको मेडिलिन के बारे में आपको बताना है। फर्स्ट फीमेल थी यूएस की, तो ये कौन थी जो कि अभी रिसेंट से कैंसर से इनकी डेथ हुई है? आंसर क्या हो जाएगा? सेक्रेटरी ऑफ स्टेट। ओके, तो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थी यूएस की जिनकी अभी रिसेंटली कैंसर से मृत्यु हो गई, पहली सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थी। ओके गाइस, ये बात ध्यान रखनी है। चलिए, और भी कई सारे लोगों की इस साल जो है वो मृत्यु हुई है। किस बैंक ने स्मार्टफोन बीमा प्रदान करने के लिए आईसीआईसीआई जनरल इंश्योरेंस कंपनी के साथ में अपनी साझेदारी की घोषणा करी है? आईसीआईसीआई जनरल इंश्योरेंस कंपनी के साथ में स्मार्टफोन इंश्योरेंस के लेकर जो सुविधा अवेलेबल करवाई जा रही है ये एयरटेल पेमेंट बैंक के द्वारा करवाई जा रही है। समझ गए मेरी बात? तो ये बात आपको यहाँ पे ध्यान रखिएगा। जो भी आपके स्मार्टफोन स्मार्टफोन की जो कॉस्ट है, समझ गए, जैसे कि दस हज़ार रुपये का है या उससे ज़्यादा का भी है, तो भी क्या होगा, आप उसका इंश्योरेंस है जो कि कर सकते हैं। ठीक है गाइज, तो इंश्योरेंस ये देख सकते हो आप, और आप अपनी ये फैसिलिटी एयरटेल बैंक के अंदर या आपके थ्रू आप इसको ले सकते हो। इसके अलावा एयरटेल पेमेंट बैंक की बात करें, अनुब्रता जी अभी इसके सीईओ हैं, मुंबई हेडक्वार्टर है ना। 2017 के अंदर इस बैंक की शुरुआत हुई थी, मुंबई में हेडक्वार्टर है। आईसीआईसीआई जनरल इंश्योरेंस की बात करें तो भार्गव दास गुप्ता हैं जो कि अभी इसके हेड है।
कोटक महिंद्रा BANK ने dash equity open network digital commerce के अंदर 10 करोड़ रुपए के अंदर ली है। कौन, अब एक तो कोटक महिंद्रा BANK है, एक BANK और है, तो उन्होंने नियर बाय पौने आठ percent open network digital commerce के अंदर 10 करोड़ रुपए के अंदर उन्होंने लिए। तो ये कौन सा BANK है? ये येस BANK के साथ में, कोटक महिंद्रा BANK और येस BANK, इन दोनों ने मिलकर है जो कि ये काम किया है। ठीक है गाइज, चलिए बाकी कुछ इसके अंदर खास इंपॉर्टेंट नहीं है और दोनों ने इसके अंदर एमओयू किया। कोटक महिंद्रा की बात करें, 2003 में मुंबई में शुरुआत हुई उदय कोटक के द्वारा। अभी तो इस BANK की कोई खास हालत नहीं है। चलिए, निम्नलिखित में से किसने विक्टोरिया मेमोरियल हॉल कोलकाता में विप्लवी भारत गैलरी का उद्घाटन किया है? विप्लवी भारत गैलरी ये किसके द्वारा इसका उद्घाटन है जो कि विक्टोरिया मेमोरियल हॉल में किया गया है? तो आंसर हो जाएगा नरेंद्र मोदी जी। ठीक है गाइस, तो नरेंद्र मोदी जी ने इनॉग्रेट किया विप्लवी भारत गैलरी का। विक्टोरिया मेमोरियल हॉल कहाँ पर है? कोलकाता के अंदर है। तो यहाँ पे क्या जो हमारे रिवोल्यूशनरीज है ना, उनका कंट्रीब्यूशन के बारे में बताया है। समझ गए कि उनका जो कंट्रीब्यूशन है वो कैसा रहा है, ठीक है, वो यहाँ पे शोकेस किया गया है, पूरी गैलरी के अंदर जो है वो बताया गया है। इसके अलावा अगर मैं हम बात करें दोस्तों विक्टोरिया मेमोरियल को लेकर, तो ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डेस्टिनेशन है, है ना। मोदी जी ने इसको इनॉग्रेट किया। इसके अलावा 2022 को 12 मार्च को डिक्लेयर किया था ग्यारहवां इलेवन खेल महाकुंभ अहमदाबाद के अंदर। ओके, विक्टोरिया मेमोरियल की बात करें तो लार्ज मार्बल बिल्डिंग है सेंट्रल कोलकाता के अंदर, जो कि बनाई गई थी 1906 से 1922 के बीच में। क्वीन विक्टोरिया को डेडिकेट किया गया था मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के द्वारा। लार्जेस्ट मॉन्यूमेंट है पूरी दुनिया में जो कि किसी रॉयल को डेडिकेट किया गया है, समझ गए। चलिए, और काफ़ी मतलब काफ़ी बड़ा इसका जो आर्किटेक्ट है वो विलियम और एक विंसेंट करके एक पर्सन है, उनके द्वारा इसको किया गया था। क्वीन विक्टोरिया, उम्मीद करता हूँ कि आपको पता होगी, क्वीन विक्टोरिया का जन्म हुआ था 1818 में, 19 के अंदर, और 1901 में इनका जन्म हुआ था। तो 1847 वाला जो टाइम पीरियड था ना, जो अपनी फर्स्ट हमारे इंडिपेंडेंस का, उस टाइम पे विक्टोरिया ही हुआ करती थी, यूनाइटेड किंगडम भी की हेड हुआ करती थी। ठीक है, तो ये मतलब कोई 1837 से जो है ये क्वीन बनी 1901 तक। विक्टोरियन एरा है जो कि हम लोग इसको कहते हैं, जो कि नियर बाय 63 ईयर तक जो है वो रहा था। किसी महिला का इतने टाइम तक हेड रहना बहुत ही बड़ी बात है। ओके, और 1876 में ब्रिटिश पार्लियामेंट ने वोट करके उनको ग्रैंड एडिशनल टाइटल है एम्प्रेस ऑफ इंडिया, वो भी दे दिया था, वो भी दे दिया था। चलिए आगे बात करते हैं। मार्च 2022 में रक्षा मंत्रालय में सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो सलाहकार जो बने हैं अभी रिसेंटली मिनिस्ट्री ऑफ Defence में, वो कौन बने हैं? विनोद बने हैं। ये आपका बिल्कुल सही जवाब है। विनोद आपको अपॉइंट किया गया as adviser in the ministry of defence. Okay, चलिए नेक्स्ट है Indian development economist Jayati Ghosh को अपॉइंट किया गया यूएन सेक्रेटरी जनरल, ये भी ध्यान रखिएगा। और तो अगर मैं बात करूँ कुछ और ख़ास तो यहाँ पे कुछ खास नहीं है। चलिए नेक्स्ट है, दो ग्रीन एनर्जी अवार्ड हैं जो कि रिसेंटली ग्रीन एनर्जी समिट के अंदर मिले हैं, तो ये किसको मिले हैं ये आपको बताना है। तो ग्रीन एनर्जी समिट के अंदर जो अवार्ड मिले हैं वो Southern Power Distribution Company of Telangana को मिले हैं, Southern Power Distribution Company of Telangana. ठीक है गाइज, चलिए तो Southern Power Distribution Company of Telangana ने दो ग्रीन एनर्जी अवार्ड्स हैं जो कि tenth energy green green energy summit के अंदर जीते हैं। चलिए नेक्स्ट है, और Norwegian Academy of Science and Letters ने किसे एबल पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है? तो आप सभी को मालूम ही है, नोबेल अवार्ड माना जाता है मैथमेटिक्स का एक तरीके से, और ये रिसेंटली किसको मिला है? डेनिस को मिला है। डेनिस ने दोस्तों अरिथमेटिक में, अलजेब्रा के अंदर बहुत काम करे है ना, टोपोलॉजी के अंदर उन्होंने बहुत काम करे, कई सारे एस्पेक्ट जो है उन्होंने फिगर आउट करे, तो इसलिए अमेरिकन मैथमेटिशियन को इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ठीक है गाइज, इसके अलावा कुछ टाइम पहले एचडीएफसी बैंक को बेस्ट प्राइवेट बैंक का भी अवार्ड मिला है ना। चलिए तिरुवनंतपुरम में इंडियन ग्रैंड प्रिक्स एथलेटिक्स प्रतियोगिता में पुरुषों की 3000 मीटर स्टेपल चेज राष्ट्रीय रिकॉर्ड किसने बनाया? तो स्टेपल चेज होती है, उसके अंदर जो आपने राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया है वो किसने बनाया है? वो आपके अविनाश ने बनाया है, समझ गए? तो अविनाश वो प्लेयर है जिन्होंने बनाया है। ठीक है, अभी रिसेंटली एथलेटिक्स प्रतियोगिता है जो कि हुई थी। चलिए ठीक है गाइस, और ये इसने किसने कौन सी कैटेगरी में जीता है? स्टेपल चेस के अंदर जीता है, है ना। ऑल राइट, चलो भारत के पूर्व न्यायाधीश सीजीआई जिनकी रिसेंटली डेथ हो गई लाहौटी जी की, तो ये कौन से आ, किस वर्ष में उन्हें राष्ट्रीय कानून दिवस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो इनको पहले नेशनल लॉ डे अवार्ड से सम्मानित किया जा चुका है 2006 के अंदर। ये फॉर्मर सीजीआई हुआ करते थे जिनकी अभी रिसेंटली डेथ हो गई है ना। मनमोहन सिंह जी ने इनको अवार्ड है जो कि दिया था। महाराष्ट्र के असेंबली ने एक बिल पास किया है और एक लैंग्वेज को मैंडेटरी कर दिया है दोस्तों सिविल बॉडीज और कॉरपोरेशंस, लोकल अथॉरिटी के अंदर। तो ये लैंग्वेज कौन सी? ऑब्वियस बात है, मराठ महाराष्ट्र असेंबली है तो कोई राजस्थानी या बंगाली, बिहारी, बंगाली को तो करेगी नहीं, वो तो किसको करेगी? मराठी को ही करेगी। तो मराठी यहाँ पे आपका बिल्कुल सही जवाब है, समझ गए। तो उन्होंने इस बिल को पास किया है ताकि सभी लोकल लोग सेम लैंग्वेज में बात कर सकें। थर्टी सिक्स डिस्ट्रिक्ट है, फोर्टी एट लोकसभा के, राज्य सभा के उन्नीस हैं। Yellow footed green pigeon state का बर्ड है। एनिमल की बात करें, Indian giant squirrel, national park Chandoli हो गया, नावेगांव हो गया, पंच, संजय गांधी तडोबा, ये सारे के सारे हैं। डैम कोयना, जायकवाड़ी, विल्सन, ये सारे के सारे हैं। तो ये था आपका आज का इंपॉर्टेंट सेशन। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करेगा। साथ में अगर आप कोई भी कोर्स Unacademy का लेना है तो बी एच यू टेन आप यूज़ कर सकते हैं। आपको ऐप डाउनलोड करनी है, इस तरीके से मोबाइल नंबर डालना है राइट हैंड साइड पे, यहाँ पे अपना गोल सेलेक्ट करना है, फोर्टी प्लस एग्जाम, यहाँ पे प्लस पे जाइए, गेट सब्सक्रिप्शन पे बारह या चौबीस मंथ, और यहाँ पे बी एच यू टेन लगा सकते हैं। ठीक है, चलिए आज के क्वेश्चन ऑफ द डे देख लेते हैं। International Strategic Advisory Board Dun and Bradstreet क्या किसको बनाया गया है ये आपको बताना है। ठीक है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। चलिए तो मिलते हैं वापस से अच्छे बजे वाले क्लास में। Thank you everyone, good bye.